मनीष, मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं Ardhvarshik Aklan 2022-23 प्रायोजना प्रोजेक्ट वर्क सेट कक्षा सातवीं विषय सामाजिक विज्ञान के बारे में बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक कम्युनिटी पोस्ट पर दे रखा है, वहां पर जाइए और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन अवश्य कर ले। Ardhvarshik Aklan प्रयोजना कार्य कक्षा सातवीं का आपका संपूर्ण विषय का Solution चैनल पर डल गया है। इसके लिए प्लेलिस्ट भी बना दिया गया है, तो प्लेलिस्ट को भी जाकर देखें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। विषय सामाजिक विज्ञान कक्षा सातवीं प्रयोजना कार्य उत्तर। इसे एक सप्ताह पर स्टूडेंट को पूरा करना है। जल क्या है? कुआं, नलकूप, जलाशय भूजल प्राप्ति के प्रमुख स्रोत कैसे, भूजल स्तर बढ़ाने के उपाय लिखिए। तो यहाँ पर देखते हैं इसका उत्तर आपको किस तरह से देना है। वर्षा का कुछ जल मृदा एवं चट्टानों से रिस कर भूमि के नीचे चला जाता है और भूजल कहलाता है। भूजल का भंडारण प्राकृतिक रूप में ही होता रहता है, परंतु पिछले कुछ दशकों में सिंचाई तथा अन्य कार्यों के लिए कुएं तथा नलकूप खोदकर भूजल का बड़े पैमाने पर प्रयोग होने लगा है, जिस कारण से भूजल के भंडारों में चिंताजनक कमी आ गई है। कई इलाकों में भूजल का तल काफ़ी नीचे गिर गया है। अधिक गहराई से जल को निकालना आर्थिक दृष्टि से लाभकारी नहीं होता। इसके लिए वर्षा के जल का संग्रहण किया जा सकता है। यह भूजल के पुनर्भरण की सबसे अच्छी विधि है। पर्वतीय इलाकों में जल विभाजक यानी कि वाटर सेट पर वनस्पति का आवरण होना अति आवश्यक है। इससे पौधों की जड़ों के माध्यम से जल भूमि के नीचे चला जाता है और दूर-दूर तक भूजल के भंडारों का पुनर्भरण होता रहता है। इस तरह से आप जल को, भूजल को संरक्षित कर सकते हैं। और भी तरीके, नदी, तालाब आदि में कपड़ा धोने और पशुओं को नहलाने आदि से बचना चाहिए, कम से कम ये प्रयोग में लाना चाहिए।
अगला है आपका तालाब, नाली आदि की नियमित साफ सफाई करना चाहिए। तालाब हो गया आपका, नाली हो गया, इसकी नियमित सफाई होनी चाहिए। प्रत्येक नगर में वाहित जल शोधन संयंत्र लगाकर जल से प्रदूषणकारी तत्वों को पृथक करके पानी को जल स्रोतों में जाने देना चाहिए। पानी में जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए रासायनिक पदार्थ जैसे क्लोरीन, ब्लीचिंग पाउडर आदि का प्रयोग करना चाहिए। इस तरह से पानी को प्रदूषित होने से बचाया जा सकता है और इसका उपयोग हम अपने दैनिक जीवन में कर सकते हैं। बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की, तो यहाँ पर दूसरा प्रश्न दिया गया, सरकार बनाने हेतु तो चुनाव से लेकर सरकार गठन तक की प्रक्रिया को समझने की क्षमता बढ़ाएंगे। भारत की चुनावी प्रक्रिया में राज्य विधानसभा चुनाव के लिए कम से कम एक महीने का क्या लगता है आपको समय लगता है। चुनाव के पहले क्या होता है, तो चुनाव के पहले नामांकन, मतदान, गिनती की तिथियों की घोषणा की जाती है। चुनाव की तिथि की घोषणा के दिन से आचार संहिता लागू हो जाते हैं, आदर्श आचार संहिता लागू हो जाती है। चुनाव के पहले होता है नामांकन, मतदान, गिनती की तिथियों की घोषणा की जाती है और घोषणा के दिन आचार संहिता लागू हो जाता है। फिर मतदान का दिन, तो मतदान के दिन से एक दिन पहले चुनाव का प्रचार समाप्त हो जाता है। सरकारी स्कूलों और कॉलेजों को मतदान केंद्रों के रूप में चुना जाता है। मतदान कराने की जिम्मेदारी प्रत्येक जिले के जिला अधिकारी की होती है। बहुत से सरकारी कर्मचारियों को मतदान केंद्रों में लगाया जाता है। ये मतदान के दिन का होता है आपका। फिर आपका अगला है चुनाव के बाद। चुनाव के दिन के बाद ईवीएम को भारी सुरक्षा के बीच एक मजबूत कमरे में जमा किया जाता है। चुनाव के विभिन्न चरण पूरे होने के बाद तो गिनती का दिन निर्धारित किया जाता है। आमतौर पर वोट की गिनती कुछ ही घंटों के भीतर विजेता का पता चल जाता है। सबसे अधिक वोट प्राप्त करने वाले उम्मीदवार को निर्वाचन क्षेत्र का विजेता घोषित किया जाता है। ये चुनाव के बाद रहा। उसके बाद सबसे अधिक सीटें प्राप्त करने वाली पार्टी या गठबंधन को राष्ट्रपति द्वारा नई सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया जाता है। सबसे अधिक जो सीट ला लेते हैं, विधानसभा हो गया, उसमें गठबंधन को, पार्टी या गठबंधन को राष्ट्रपति द्वारा नई सरकार बनाने को आमंत्रित किया जाता है। किसी भी पार्टी या गठबंधन के सदन में वोटों का साधारण बहुमत न्यूनतम 50% प्राप्त करके विश्वास मत के दौरान सदन लोकसभा में अपना बहुमत साबित करना आवश्यक होता है। इस तरह से आपका सरकार का गठन होता है। फिर आपका है ग्रामीण जीवन में हो रहे जी बदलाव को लिखिए। तो ग्रामीण जीवन में क्या-क्या बदलाव हो रहे हैं? तो गांव में पक्के मकानों की संख्या बढ़ती जा रही है। मकान पहले से अधिक हवादार और साफ दिखलाई पड़ते हैं। मकानों में आराम के साधन पहले से अधिक है। जहाँ जहाँ गांव में बिजली पहुंच गई वहां समृद्ध घरों में रेडियो और बिजली के पंखे भी देखे जा सकते हैं। गांव में स्त्री पुरुष लड़के लड़कियां सभी साक्षरता बढ़ रही है। बुनियादी शिक्षा तथा समाज शिक्षा बढ़ती जा रही है। अनेक राज्य प्रत्येक गांव में प्रत्येक बालिका बालक के लिए मुफ्त अनिवार्य शिक्षा का आयोजन करने के लिए प्रयत्नशील है। फिर आपका है गांव में रहन सहन का स्तर बढ़ गया बढ़ रहा है, जिससे नई नई चीज़ों की मांग पैदा हो रही है। फलस्वरूप गांव में उनकी दुकानें खुल रही है। शिक्षित ग्रामीण नवयुवकों का नौकरी की ओर अधिक झुकाव है। कृषि में नवीन औजारों का प्रयोग बढ़ रहा है। नए औजार, नए बीजों और खेती के नए तरीकों से उपज बढ़ी है। गांव में सहकारी समितियों के खुलने से छोटे व्यवसायों की दशा में सुधार हुआ है। तो इस तरह से आपका पूरा प्रोजेक्ट उत्तर हो जाता है। तो वीडियो को क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना है। सभी वीडियो का आपका प्लेलिस्ट बन गया है क्लास सेवेंथ और क्लास एट का, तो आप लोग प्लेलिस्ट के माध्यम से भी पूरी वीडियो को देख सकते हैं। हाफ ईयरली और हाफ ईयरली के प्रोजेक्ट Solution सहित आप इस चैनल पर प्लेलिस्ट के माध्यम से देख सकते हैं। Thank you for watching, subscribe the channel, thank you so much.